नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल रीडिंग लावर्स पर दोस्तों आज की जो वीडियो में हम करने वाले हैं आपका जो हर्याणा में सीटी में जो ग्रूप सी और जो डी वाला जो एक्जाम हाली में होने वाला है तो इसके लिए जो मेहतकून जो कोशन प्रेक्टिस है जो हम आज की वीडियो में करने वाले हैं और सभी सभी जो कोशन यह में तक होना है जसके आपको बता है यह जो गुरूप दिया इसके अब जा पारम निकल चुके हैं और लगवाग जो एक मिने का समय दिया गया है पारम बढ़ने के लिए तो जो आप हमारे चैनल की प्लेइलिस्ट में जाकर देख सकते हैं तो जिसमें हमारा यहां पर पहला जो कोशन है कि यहां पर एक सही सुमेरित नहीं है तो वह कौन सा है सिल्वर ब्रोमाइड कृतिम प्रकास अंसलेशन सिल्वर आइड कृतिम वर्षा लीथियम बाइकार्बनेट पठियक पचार यदुद्य मेगनीसम पढ़ति हों तो यहां पर इनमें कौन सा सही नहीए और यह जो ओप्शन ए वाला यहां पर मान गया सिल्वर ब्रोमाइड कृतिम प्रकास अंसलेशन तो यहें जो जो जोड़ा है यहां पर शही नहीं है यह जो सिल्वर प्रोमाइड होता है रिसायनिक लाद आजाता है तो यह आपने याद हम एक यह जरुइब कि पानी और कार्ब अ्यूमर्क रिक ector कर थे यह आपर सही जो देखेब तो इसका प्रयोग इसमें नहीं होता है इसका प्रयोग होता है फोटोग्राफ में उसके बाद आजाता है एको सिस्टम जैस के समझ में क्या सकते हैं प्रात्मी को भूगता उत्पादकों से संख्या में अधिक होते उत्पादक प्रात्मिक उभोक्ता स्याधिक है या दिवित्य उभोक्ता अधिक्तम होने के साथ साथ बहुत ही सक्तिसाली है तो इको सिस्टम के स्वंध में इन में से क्या सही है और इनके बारे में जो सही है ऑप्शन सी वाला या पर इसमें मान गया है तो यह जो पारी तंत जो कि अपने अजयर प्रेवर्वन के साथ अंतक्रिए करका एक संपुन जाउड़ी कर बनाते हैं और इस में उतपादकों की संख्या प्रात्मी को भुगता से अदिक होती है और प्रत्यक स्वेक्शान पर जीगों की संख्या करते जाती है और एक इकोसिस्टम में प्रात्मी की बोगता जैसे बैड़ गाएं बख़्र्यादी और उत्पादक जिसमें प्यर पोदे यह आ जाते हैं इन पर अधिकतम रूप से निर्वर होते हैं इसमें जो और प्रात्मी क्ये बोगता से अधिक बाने गई है उसके बाद जो आ जाता है यहाँ पर भी एक सत्या इनमें नहीं है भूमत देरेका से द्रोव के और जाती विविता में विर्दी होती है उसरों का डिवन्दे सीतों संक शेतर क्या पिक्सा आधिक जातियों का आश्रे देते हैं विशालतम जै विविता अमेजनी वर्षावनों में पा जाती है या जाती विविता सीतों संक शेतर से द्रोव के और घटती जाती है तो इनमें से एक सत्या नहीं है और वो कौन से वाला है और इनमें देखे तो जो आप्शन ए वाला है उसी को यहां परिस में सही नहीं मान गया है। प्रिथी पर उसन कटिवंद्य क्षेतर में सीतोषन कटिवंद्य क्षेतर क्षेतर में अधिक जाविया परजाते निवास करती है। और भुमद्यारेका से सीतोषंक्षेतर तथा सीतोषंक्षेतर से ध्रोप्यों जाने पर यह विविता घटने लग जाती है और विशव में सरवादिक जाविविता दक्षिन अमरीका में ब्राजियल ख्षेतमिसित अमेजन के वर्चावनों में पाई जाती है और यह वन यहां आयकर स्मेलित नहीं है और वह जो आप्षन टी में है प्रास्टोई कन चाई तो यहां पर जो हमारा इस में जाये पास चोरी काण है यहां पचार जैंड हो जाएगा पास चोरी काण तो यहांपर जो विक्रिती काण क्या है विक्रिती काण हुआ सांद्रित लवन. और चतूरत अलचनक हो देते हैं परतिलों पराशन ये जल सोधन की एक प्रकिरिया है जिसमें अर्दक प्रागम में जिली की सायता से जल में उपस्तित आयनों अनवस्चक अणों त्थबड़े कणों को हटा जाता है। पहले किया जाता है तो अप्शन डी जाए आप इसका हो जाएगा और फिर भी आगर किसी को कोईशन का लगती है तो आप सही उत्तर के साथ कमेंट जूरू कर दीजिएगा नेक्चान निमलीखित गटनापून के परारम के कालमकर में वर्ष्थित करें और नीचे देगाई सही उत्तर को चुनी है तो सही उत्तर क्या है यहाँ पर यह आपने बताना है तो वन्यजीव अधिनियम है जैविवित अधिनियम प्रोजेक्ट का एगर प्रोजेक्ट काती तो कौन से वाला इसमें सही है तो यहीं पता नहीं है तो सही उत्तर कौन से है सही उत्तर जाहिए आपर इसमें ऑप्शन रहेगा भी वाला एक तीन चार और दो एक तीन चार दो एक तीन चार दो आपीश तीन चार और दो to इसी प्रकार से जाहें यहां पर इनका ये बनेगा एक चार दिन दो तो वह ने जीव श्रक्षिन अधिनियम उसके बाद प्रोजेक्ट ताइगर फिर प्रोजेक्ट था थी और फिर जावीता अधिनियम ये काल करम के अंसार जाइश पुकास से बनेगा उसके बाद है टेलिग्राफिक पठार ये किसका हिस्सा है उत्रिया अट्लांटिक कटक दक्षिन अट्लांटिक इन मासागर ये इन में से कोई सब नहीं उसे बाद है मोरिबन डेल्टा निम्लिक में से किस डेल्टा का है एक उपभाव है कृष्णा गोदावरी डेल्टा महानदी बंगाल डेल्टा कावरी डेल्टा या इन में से कोई सभी नहीं तो यहाँ पर है यह Moribon Delta और इसका जो स्वंध है Option C में है तो यह है Bengal Delta का बंगाल डेल्टा गंगा तता ब्रह्मपुत्तर नद्यों के बीच में स्थिद है उसके बाद है The Rise and Growth of Economic Nationalism in India जो है इसके लेखक है पार्थ, सार्तिगुप्ट, एस गोपाल, ब्यारनन्दा या वी पिंचन्दर तो The Rise and Growth of Economic Nationalism in India इस पुच्तर के लेखक है और इसके जो है Option D वाले यहाँ पर माने गई है तो कौन है यह वी पिंचन्दर है उसके बाद है निमलिक्त में से भारत के सिवधान के किस में परेवन सरक्षन एम स्वर्दन तता वन वन जीव की रक्षा के प्रावधान पाय जाते हैं तो निमलिक्त में से भारत के सिवधान के किस में है? परिवन सरक्षन और समर्दन और वन्या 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 जीव की रक्षा के प्रावदान है केवल राजय के निती निदेशक्ततव में, केवल मूल करतव में, ए और भी दोनों में या इन में से कोई साथ ही नहीं और यहां पर जो इनमें रहेगा option है C वाला, तो इन दोनों में माने गई है, तो यह जो भारत का जो सविधान है, भाग चार, भाग चार में A, इसमें अनुछेद है 51 A, तो इसमें प्रिवन्स रक्षन और समर्दन तता 1 A 1 जीव की रक्षा, इनका प्रावधान है, और भारती स्विधान में मौलिक करते हैं वकद जो प्रावधान ये सोवेत संग्य स्विधान से लिए रहे हैं, और सरदार स्वान सिंग स्मीती की सिफार्स के दार पर ब्यारिषवा जो संसोर्दन हुआ था, 1976 में, इसके द्वारा इनको स्विधान में सामिल किया गया था, स्विधान की प्रस्तावना का विधिक सवरूप, यह लागू किया जा सकता है, लागू नहीं किया जा सकता है, विशेस परतितियों में लागू किया जा सकता है, या उप्रोक्त में से कोई साभी नहीं, तो स्विधान की प्रस्तावना का विधिक सवरूप क्या है, और यह पर देखे तो जो अप्शन भी वाला है तो क्या है इसे लागू नहीं किया जा सकते हैं तो शुर्दान की प्रस्तावना समन्ने विशेश किसी भी प्रस्तिती में न्याईक रूप से प्रवर्तनियां नहीं है उसके बाद मानो आहर में पॉलिस की हुए चावल के उप्योग से निमल लेकित रूप हो जाता है तो बानो का जो आहर है भूजन है इसमें जो पॉलिस की हुए चावल रूपत्य होते हैं आपने चावल देखेंगे विर्कुल एकदम से चीकने सफेद चमक वाले दिखा देत हैं तो इन में से रोग हो जाता है तो इन से रोग हो जाता है और यहां पर है ओप्शन यह वाला तो यह होगा बेरी-बेरी रोग उसके बाद है प्रकास उर्जाका ओप्टिकल फाइबर में संचलन निमलिकित गटना के अनप्रियोग द्वारा किया जाता है तो प्रकास उर्जाका ओप्टिकल फाइबर में संचलन पुन आंत्रिक प्रवर्तन विवर्तन प्रकिर्णन या अप्वर्तन और इसको जो पूर्णांतरिक प्रावट्ति उसकी बात को से आ जाता है इन में से एल्प्षीड़ो यह जो एल्प्यो ये क्या है अधार है कि संचाल सकती है सर्जक्रुर्ण या कि सकती है तो एल्प्षीड आ है और इसको जो यहां पर माना गए है option डीम मी तो यह कि यह वापसी की सक्ती होती है ए अल्बीनो का समझ जाए जो संचार सक्ती जो है उससे माना गए है है हुआ है है जो संचार सक्ती जाइज से माना गया है और भुगोर में किसी स्थायपरा आपतित संपुर्ण विकेंड में से जितना विकेंड इस्थायद वारा प्रवर्तित कर दिया जाता है तो उसको अलबीडो कहा जाता है तो यह संचार सकती जो है यहां पर इसमें हो जाएगा तो यहां पर अगर देखे तो हैल पीड़ो जो है यह जो अप्शन टी वाला इसमें आता है थो वाप्शी की सक्ती जाए माल जाता है क्योंकि अल्ल्बीडों जो आपने ओपर पढने वाले उपाश को पूर तरह से वापस चुमका दिती है तो उसका अल्ल्बीडों 01,0 परतिसाथ सो प्रतिषयत कहा जाता है तो यह वापसी की सक्ति जो आप इसे यहां पर कह सकते हैं तो अलबिडो जाएए ही यहांप पर इसका सही अंसर रहेगा वापसी की सक्ति उसके बाद प्रस्थिती की तंतर में एक पोसी स्थर से दूसरे पोसिस्तर में स्थांतर से उर्जा की मात्रा बढ़ती है गढ़ती है, स्तिरती है, बढ़ सकती है या गढ़ सकती है तो प्रस्तितिक तंतर में पोसिस्तर से दूसरे पोसिस्तर में स्थांतर से उर्जा की मात्रा और इसका जो समद देखें तो अप्शन B में है तो प्रस्तिति की तंतर जो इसमें एक पोशन स्थर से दूसरे पोशन स्थर को स्थंत्रिय उर्जा की मात्रा गड़ती है और एक पोशन स्थर से दूसरे पोशन स्थर को एक मात्र दस परतिसात उर्जा ही स्थंतित हो पाती है तो यहां पर गट नजवाई इसका मानविया है उसके बाद है भारत के जो शिवदान इसकी ग्यार्मियान सोची में कितने विशा थे 22, 29 या 32 और इसमें जो थे ओप्षन रेगसी वाला तो 29 जा इसमें थे तो भारत का जो शिवदान जो है इसमें 73 वा जो संसोधन था अदिनियम 1902 इसमें 11 अनसोची को सामिल किया गया था और इस अनसोची में ग्रामिन विकास, ग्रिबी उनमोलन, पंचायत की सक्तियां, मजार, सड़क और पीने के पानी इन विशों को सामिल किया गया था तो इसम समय 29 अनसोची कंप्यूटर जो किसी नेटवर्क पर अन्य कंप्यूटर को संसाधन प्रदान करता है उसे निमन में से किस नाम से जाना जाता है निवट्रक सर्वर कंप्यूटर या माइक्रो कंप्यूटर तो वह कंप्यूटर जो किसी नेटवर्क पर अन्य कंप्यूटर को संसादन परदान करता है और उसको जो का जाता है तो सर्वर उसे हम कहेंगे कि सर्वर जो होता है यह विफिन फंक्सिलाइक्टीज को प्रवाइड करता है जिन अक्सर सर्विस का जाता है जैसे कि डेटा या रिसोर्स को मल्टिपल क्लाइंट पर शेयर करना या क्लाइंट के लिए कंप्यूटेशन को परफॉर्म करना और एक सर्वर जो होता है यह मल्टिपल क्लाइंट को शरू करता है या एक सिगनल क्लाइंट मल्टिपल सर्वर के इस्तमाल करता है और यह जो क्लाइंट प्रूसर्स जो है एक ही डिवाइस पर रन हो सकती है या नेटवर्क पर सर्वर कनेक्ट हो सकता है तो इसका समल जाई सर्वर से मन गया है उसके बाद है विश्वजन संख्या दिवस का मना जाता है कि जुलाई 27 ग्यारा या 27 अगस्त को और यहां पर एक उप्शन से वाला तो यह मना जाता है 11 जुलाई को क्योंकि 11 जुलाई 27 ग्यारा विश्वजन संख्या पांच अरप पर पहुंच बही था उसके बाद है निमोलिया रोग से विए कि कि संकॉप रॉइट करता है फेप्रे कलोम यक्त आत को और यहां पर एक उप्शन यह वाला तो निमोलिया रोग जो होता है फेप्रे मिस अंकरमन और सुजन जाउस के कान होता है तो अप्शन लाएगा यह वाला मानव रकरत में प्लाजमा की लवबक कितनी मात्रह होती है 26-30,25-60,70-80,80-80 मानव जो रखती है प्लाजमा की लवबक मात्रह होती है और मात्रह जो होगी 15-60 जाया पर मानी पही है जबकि जो इसमें 45 परदिस अब भाग होता धी रक्त को शिकाओ का होता है लेक्ट है भात का सुर्वच नागरिक समान इन में से कौन सा मान गया है पदम सिरी पदमी पूशना सोक चक्रिया भात रतन तो यह है भात रतन और 48 व्यक्तियों को जाई दिया गया है उसके बाद जो हमारे यहां पर जो रिजनिंग जो इससे संदित पॉशन आ जाते हैं तो यहां पर क्या है एक लुप संख्या है यह जो लुप संख्या यह बतानी है कि इन में कौन से वाल जाईगी और इनका कौन सा करम जाई यहां पर चल रहा है और यहां पर देखे तो अप्शन सीव को मन गया है एक को तो इनका करम कैसे चल रहा है यहां पर तो यहां पर अगर हम करम देखें तो दो और तीन यह होते हैं पांच पांच का जो है पावर तीन हो रही है पंचे इसे हैं यहां पर चार और तीन साथ है और ऐसी अगरम यहां पर भी देखें तो पांच और एक छे चेख चेख चतिशी का दोसुष तो इस प्रकार का जो करम है यहां पर यह चल रहा है यह किसी प्रकार से एक्जाब में आ जाती है उसके बाद है निमालिकी समिगान को सही बनाने के लिए किन दो चिन्नों को प्रस्पर बदल देना चाहिए तो कुछ जो यह संख्या दी गई है दो चिन्नों को प्रस्पर बदल देना चाहिए इसको सही बनाने के लिए कौन से है जिन से सही हो जाएगा और यहां पर जो मानगाय उप्शन B वाला बाग और माइनस का जो चिन है उसको तो जब हम इसको यहां पर बदल देंगे तो इसका क्या आएगा तो बोर्ड मास वाला जो फर्मूल जो तो आपने लगाना है भाग गुणा जमा वाइनस पहले भाग फिर गुणा फिर जमा फिर माइनस ऐसे करम में इसको आपने हल करना है और जब हम इसे हल करेंगे तो 69 बराबर 69 यहां पर इसका आएगा नेश्ट है उस विकलब का चैन की जो तीसरी संख्या से उसी तरह समन्दित है जिस तरह दूसरी संख्या पहली संख्या से समन्दित है जैसे 12 12 है ऐसी 15 का कैसे आएगा तो जैसे 12 को हम 16 करते हैं तो 112 में आता है ऐसी ही जब हम 16 15 को 16 करेंगे तो आएगा दो सो चारेस ऑप्शन सी वाड़ी नेश्ट है निमलिक सिंग्रिला में पर्सन चिन के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी तो यह जो कॉश्चन मारक है इसके स्थान पर 114 स्थाई 53 22 या 244 और यहां पर कौन से आएगी किस करम में चल रहा है और यहां पर आगर हम देखें तो 114 में जब हम 13 जोड़ेंगे तो 27 आएगा और इसका हो जाएगा दुगणा तेरा का दुगणा 26 और जब हम 26 में भी 13 जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 39 49 में भी जब हम 13 जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा पावा और इसमें भी जब हम 13 जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 65 तो यह एक करम यहाँ पर चल रहा है मतलब क्या इन में सारों में 13 तरह जुड़ रही है तो इसी प्रकार से जब आमी से यहाँ पर हल करेंगे तो क्या आएगा 309 नेश्ट आजाता है यहाँ पर एक उठ भास में जो सब्दाया है लेबने, इसको जब हम इस कोड में लिखते है तो उसी पर आएगे में इसको जब हम लिखेंगे तो इनमें कौंसे वाला कोड आएगा और इसमें जो फिर बनेगा यहाँ तो यह North कोड आएगा इसका तो जैसे यह क्या है जैसे वाल? है जैसे इंगरेजी-ाइवन-माला होती है इससे आप ऐसे सकते हैं यहां का about अधर के ले स्कुनिए नंबर परें तो एन जुरका है यह वंन माला में वार भी नंबर पर आता है ए क्या है पहला है ऐसे ही M है कि में कौन सा है तेरा है तो इस प्रकार से जो करम है वह जो वणमाला उसके सारा है और जब हम इसे भी रखेंगे तो यह ऐसे कुछ बने गई तो आप इसके अग्रेजी वणमाला जा उसके इसको रखकर देख सकते हैं जो को अ उसके बाद है एक ही पास्य को तीन अलग अलग स्थितिया में डिकाए गया है जिसमें जिस फलक में संख्या मया सिंध्या फांच है인श een विप्रित फलापकर कौन सी संख्यायगी तो मतलब जैसे यह पांच आ शाएगा, तो यह पर देखे के विप्रित फलापकर 2 तो 2 डाय ज़या तो यहां पर पासे की जो पहली और जो तीसरी स्थीती है तो इसमें चे ततर चार दो पासे में सेम है यहां पर छे चार छे चार तो यहां पर जाए यह दो जाए आ जाएगा ऊसके बाद question अपर ई ततब ब का अर्थ यह जो पलस है इसका मतलब कह south के हैं आप पर प्योत्री है और भाग जो है इसका मतलब पती है तो यह वाला क्वोशन है जब हम इसके स्तान पर इसको रख कर देखें तो पीवी से किस पकार समन्दित है यही बताना है और जब हम इसे यहां पर हल करेंगे तो इसमें बनेगा ओप्शन C वाला तो इसका मामा जो है यहां पर इनमें बनेगा उसके बाद है निमले की चार सब्दों में से तीन सब्द किसी प्रकार से एक सब्द है और एक सब्द एसमान है तो जो एसमान सब्द है वो आप बताना है कौन सब्द है संत्री बैंगनी गहरा निला या चांदी और यहाँ पर देखें तो जो आप्शन डी वाला है तो और सारे कलर है यह चांदी को छोड़कर चांदी जो आए धात्व बगरा जो है उसमें आ जाती है नेक्ट है सिप्रा और मालनी की वर्तमान आयू का योग है फैंसा पांच वर्स के बाद सिप्रा की आयू मालनी की आयू से पंदरा वर्स अधिक हो जाएगी तो मालनी की जो वर्तमान में आयू है यह कितनी है और इस पकार के question जाएए मान कर करने है और इसमें हो जाएगा पी वाना तो माना कहें मालनी की वर्तमानायू कितनी हो जाएगी एक्स और सिप्रा की तो कहें सिप्रा मालनी की वर्तमानायू करियो 65 है पांस वर्स के बाद सिप्रा क्याई मालनी क्याई उसे 15 वर्स का दिक हो जाएगी तो यहां पर हो जाएगा 65 माइनस में X और पांस साल के बाद तो पांच वर्स के बाद जो है इसकी हो जाएगी 65 माइनस X माइनस प्लस पांच वर्स और फिर यह हो जाएगा 75 प्लस प्लस वाले जुड़ जाएगे तो 70 और X यह हो जाएगा इसका पिर मालनी जो है मालनी क्या यह कितनी है यह हो जाएगी X प्लस 5 तो जब हम इसे ठाल करेंगे तो 25 जो आएगा नेक्ट आज ने मलिक सर्दों को तरक्पूर्ण तथा शार्थक करमे वस्तित कीजिए जैसे कलाई है नापुन है कंदा है कौनी है अतेली है अमुलिया है तो सही करम इनका कैसे होता है अपने हाथ से देख सकते आप इनको मान कर कैसे हो गाई तो जब हम इसे देखेंगे तो कौन से बनेगा उप्शन सी में बनेगा क्योंकि क्योंकि कंदा होता है हमारा कंदे में क्या जुड़ी होती है कोहनी जुड़ी होती है कोहनी के बाद आजाती है कलाई क्लाई के बाद आ जाते हैं हमारी हथेली हथेली के बाद आ जाते हैं और उंग्लियों के बाद आते हैं ना तो यह कंदे से लेकर जो नाखुन तक अपने बाजू आप देख सकते हैं किस किस तरीके से हैं अगर वैसे आपको समझ में आता है उसके बाद निम्लिक्त आकरिती सिंखला में आने वाले अगली आकरिती का चैन कीजिए तो जैसे यहां पर यह आकरिती बनाई है यहां पर कौन से वाली आईगी तो यहां पर देखे तो यह स्टार जो है उपर की साइड में है और यह जो खड़ी लाइन जो है यहां पर है अगली में यह यहां पर आ गया और यह यहां पर चली गई है ऐसे यहां पर तो इस प्रकार का एक करम चल रहा है और इसमें जो करम चल रहा है तो फिर इसमें सब्सक्राइब दिखाईदे होई यहां यह दक्षिनावर्त घुम रही है और मतलब यह यह जो यहां पर डंड़ जो है यह तो घूम रहा ऐसे और जो यह डोट है यह गूम रहा है ऐसे मतले बने दोनों कुल्टी साइड में गूम रही है एक दूसरी के पैटर्ण जाए रखे जाए तो आकरिति फिर यह भी वाली जाए यहां पर इसमें बने गी उसके बाद है नीचे कुछ दो कतन दिये गए हैं उसके बाद निसकर्स है यहाँ पर तो इसमें कौन सा सही गलत है उब आपने बताना है तो यहाँ पर कतन है कि सभी बरतन चमच है सभी कटोरे चमच है उसके बाद मिस्कर्स है कोई बर्तन के टोर नहीं है कुछ बर्तन के टोर रहे हैं कोई चमच बर्तन नहीं है तो इनी से आपको कोशन हलो होगा सभी बर्तन चमच है तो यहाँ पर बन जाएगा ऐसे यह हो जाएंगे सभी बर्तन यह क्या है सभी बर्तन है सबी बरतन क्या है चमत है तो यह जैसे यहां पर बना लेते हैं तो यह जैसे सब बरतन है तो यह जैसे बरतन है सबी बरतन क्या है चमत है तो यह इसके अंदर आ लेगा चमत सबी बरतन चमत सभी कटोरे चमत है तो सभी कटोरे यह हो जाएंगे कटोरे तो सभी बरतन चमत और सभी कटोरे चमत है तो उसके बाद इसको यहां पर हल करना है और इसमें देखे तो जो ऑप्शन सी जा फिर यह बनेगा निसकर से गुर्दो क्योंकि कोई बरतन कटोरा नहीं है कुछ बरतन कटोरे हैं और कोई भी चमत बरतन नहीं है तो इनके अंसार जो है लिसकर से कत्वा लिसकर तो निकलता है उसके बाद कोईशन है यहां पर यह भाग करत जमा माइनिस करत भाग गुणा का माइनिस और जमा का गुणा है तो यह जो यहां पर कोईशन दिया गया है मान वाला यह आपने हल करना है तो यह जो संख्या है इसमें इनके साल पर यह वाले रखने हैं जैसे बाग है बाग की जगा पर जमा वाला चीन आ पर आ जाए गाए गा इसे आपने लगा लेना है और जब हम इसे हल करेंगे तो जैज का तो फिर इसमें यह वाला यह बनेगा है क्योंकि बोर्ड मास चोटता है बागोना जम्मा मैनस वह वाला आपने इसमें यह उन्टाना है उसके बाद यहां पर सेम वैसे यहां पर भी एक कथन वाला कोशन है कठीन पृष्रम का कोई स्थानापन या विकलब नहीं है निसकर्स निकलता है कि कठीन पृष्रम स्थानापन या विकलब नहीं है और यहां पर देखे तो अप्शन सीज वाइस का बनता है निसकर्स एक और दो अनुछन करते हैं कठीन पृष्रम स्थालता की कुछी है क्योंकि जब तक आप मेनत नहीं करोगे आप लक्षय को प्रात्मी करोगे और लक्षय को पाने के छोटे रास्ते नहीं है तो क्योंकि अगर आप एक चट पर भी चड़ते हैं तब भी आपको जब करमाई जो सीड़ी हैं वो ही चड़नी पड़ेगी तो यह ज्वाइस को यहां पर मान गया है उसके बाद आजाता है यहां पर दनुस चेएप प्रव दिशाक्योर यात्रा करता है विशव उत्तर दिशाक्योर यात्रा करता है गीतर ताणया विबृत दिशाव में यात्रा करते है ताणया धनुस सादय figur कора नीच्च आ पर कि यहां पर आपने इसका चो बनाना होगा तब जा यहां पर हरा होगा को कि इसका जो कुछ डाइगराम यहां पर बने गए इस प्रकाल से प्रकाल से बनेगा तो यहां यहाँपर विशव आएगा यहाँपर घीता एक और धनुष और यहाँपर आगी तानिया अघ्याएं चमट गेताटर तानिया और दूसले के और यात्र करें थानिया तैनिया दक्षेन्व दिशा ख जाएव удоб bye और यात्रा करेंगी तो विशव और गीता दोनों समवाय दिशा में यात्रा करेंगी। को इसका जो है यहांपर option c जो आए ऑला है by option c ОНА यह है विशा और गीता यह की दिशा में यात्रा करते हैं उसके बाद जो हमारे यहां पर जो हिंदी जाव से कुछ जो मैंतपून कोश्चन आवा जाते हैं जिसमें जो हमारा पहला कोश्चन नवण तारिका के अंसार हर्षव दिर्ग इंपलूत यह क्या है जिसमें थे उसमें यह हो मात्रा है व्या प्रिक्व हरत यह तो उसके इंपला पन करना तो यह क्या है और इनको जो मानगए है ओप्शन ए वाला मानगए है कि यह पुलूत सवर जह उसमें आ जाते हैं हर सवस्वर दिरग जिनसे इनको बोले में दुगरा समय लगता है जिसमें आ दिरगी दिरगू ए आई ओ और पुलूत जिसमें इनसे ज्यादा समय लगेगा जैसे यह वाला है कि उसके बाद है आपर वर्तिनी के अंशार यहां पर एक आशुद्ध है और आशुद्ध जा फिर यह कौट से वाला है कि यहां पर देखने तो जो आप्शन भी वाला है उसी को मानगए है कि यहां पर जैसमें जो दिर्ग यह जोतिया बड़ी एक हाई उसके बाद मेक सन्दी आ जिए यहां पर आयाधि संदी है उत प्लस में योग त था प्लस में एक यह प्लसमें जया आयाधि संदी आजकर उधान कोन सा है जैसे ना एक वगेरा जो आते हैं तो कौन सा होगा यहां पर जो option टीव में है 9 प्लस में 1 अब यह जो आउ है आउ आउ जो है इसको होता है आउ अगर यहां पर होता ओ इसको होता आउ तो यह अगर संस्कृत में आपने पढ़ोगा तो यह जो इसमें यह करता है यह वाला का आउ आउ को आउ आउ को आउ एको आए और बढ़िये जो होता है उसको आउ तो यहां पर जो है इसमें 9 जो है इसको आउ होकर नाविक जाए बनेगा तो उसका है उसके बाद आजाता है अजायव घर एक देशी सवद है तद्वव है विदेशी है या संकर सवद है तो अजायव घर जो मानग है यहाँ पर एक जो संकर सवद है उसको मानग है जो सवद भिन भासाओं के सवदों के मेल से बनते हैं उन्हें का जाता है संकर जैसे हिंदी और फार्शी इनका मिलान है फल और दाः तो ये बन गए फल दाः ऐसे ही संस्क्रित और हिंदी में वर्स और गांट अंग्रेजी और हिंदी में टिकट और घर तो इस प्रकार से ये संक्र है संक्र जासे में लजुला खादेते हैं इसे हाई ब्रेंड नेक्ट है निम्मन विकल्पव में से शाबद युगम के आट में भेद कौन सा बिलब है कल्पना कल्पना दुख्य होकर बिलखना और एक कल्पना है मुट वीचा कांति कलांति कांति का मतलब चमप कलांति ख्याति गुट का मतलब पूस्ति का कमाबादी वाली जगह है गुटिया गोरा काला गोरा सफेद और गोला गोलवस्ति तो यहां पर कौन सा गलत है और यहां पर जो है उप्शन भी को मान गया है कांति कलांति कांति एक आंत्रिक परसंता कह सकते हैं तता स्वास्ते से बड़ा चड़ा सारिक्स हो दिया है और है और जो कलांति है इसको पाजाता है तकान या थका वढ़ाए तो ही सिकांस अंगा उसके बाद भला मिया कशारा क्या है कि क्या है do एक से एक बजानile कांतों पड़े होंगे इसके उपर भारत पाकिस्तान के उपर बहुत से उदाना आते हैं भारत पाकिस्तान के युद में जो भारत ने पाकिस्तान की इसके प्रकार से बहुत से उदान आपने पड़े होंगे उसके बाद है निमन में प्रेरनार्थक करिया है उटना चमकना गिराना तो प्रीय नार्थक किलिया है कि और इसमें जो है यह फिले हैं एक वता गिरना एक गिराना है एक गिराना क्या है आज दोरण किरह से बंदी है कि आनला ना जो ब होती है इन प्राइब कि उसके बाद है एकलता समय मास है तत्पूर्ष अवेभाव द्वीगा द्वधाव द्विग्डस नियाँ द्वक्राच्जार्ध याहां से भात कि अवे अवया उप्षाता है ऑय हैं जए इस प्रगाल के जो होते हैं जो आपको दिखाई देगा तत्पुर्द होता है जिसमें दुस्वराण होता है तो यह एक लोता आ जो आया है यह एकलोति संतान जो कह देते हैं उसके लिए आया है तो द्यूर्ग्स मास यहां पर पोज़ाईगा उस समया पुरा पद संख्यावाची हो, संख्यावाच अक्विसेशन हो, तो उसे दिवगुसमास कहते हैं, जैसे एक लोग, एक लोग, मतलब एक लोग, उसके बाद है, इन में से कौन सा वाक्या सुध है, फूलों की सौंद्रिया दर्शनिया है, यहां ताजा और गरम भैस का दुद है, वाक्या में कोई सुध नहीं है, तो कौन सा वाक्या, यहां पर सुध है, फूलों की सुंद्रिया दर्शनिया है, यहां इसका बनेगा, फूलों का सुंद्रिया कि यहां ताजा और गरम भैस का दूद मिलता है जब पर मनना चाहिए है यहां बैस का ताजा युँ गरम दूद मिलता है और उसे मृत्यू दंड के सजाद दी गई उसका बनेगा उसे मृत्यू दंड दिया गया दिया गया है तो इस पकार से होने चांजिते हैं उसके बाद है मुख चंदर्मा के समान है यहां कौन सा लगकार है मुख जो है वो चंदर्मा के समान है उक्मा इसले स्यमक वक्रोपी तो यहां पर कहस में उक्मा दी गई है किसके साथ चंद्रमा की साथ जहां अधिक समानता के काम उसको चंद्रमा के समान सुन्दर बताए गए। को हमा की गई है उसके बाद जो हमारे यहां पर जो इंग्लिस जो है उसे कुछ महताबन को सना जाते हैं जिसमें पहला को सब्सक्राइगा फिल इंदे ब्लैक्स भी दे प्रिवेट आर्टिकल तो यह आर्टिकल है यहां पर इसमें क्या आएगा और यहां पर देखे तो आप्शन सी जो इसको मान गए है एंड जो है इसको प्रियों होगा है क्योंकि यह जो एरिस जो है इसका रहां वावल साउन से मान गए है तो एंड जो है इसका प्यूर होगा नेक्स्ट है आप परे पोजिशन है वी निड ए पैन टू राइट और अबाउट विद या फोर और यहां पर एक आप्शन दिवाला है वी निड ए पैन हमें चाहिए पैन क्या हो सकता है लिखने के लिए तो वी निड ए पैन टू राइट वीद वीद का प्रयोग यहां पर इसलिए है क्योंकि जब किसी इंस्ट्रमेंट या टूल की मदद से कोई कार्य किया जाता है तो से के द्वारा के साथ में वीद का प्रयोग होता है कि उसके बाद है यहां पर फिलिंदी ब्लैक्स प्रिपेट वराव यह वरभ है यह तो सिंस है लाश्ट इवनिंग है वाज हैव वीन इस या हैज भी तो यहां पर जो इसमें डे वाला हैजबी माना ले हैं इट हैज बीन क्योंकि जो वाक्य है वो प्रजेंट परफेक्ट कंटीनुज में है अगर ने रेनिंग इट हैज बीन रेनिंग सेंस लास्ट किविन पिछली साम से वर्षा हो रही है मत्रीका बीन क्यों का जाएगा जाता है तो उसे क्या आतले जाता है हिंसे का जाता है लिए आता है और यह architect जो में बद्धा से उगरादा बनाता है उनके लिए आता है उसके बाद है what is the antonym of the world जो ये दिए गया है तो इसका है अब जो इसका antonym जो बनेगा hybrid वो कौन से वाला बनेगा इसका मतलब होता है सांस लेना खीचना और जब हम इसका इन में से बनाएगे तो यह बनेगा उप्शन सी वाला एक्षेल सास छोड़ना तो यह है सास लेना इनहेलर आपने पड़ा होगा इनहेलर मतलब अपने और कैचना और एक्षेल जाए छोड़ना है तो सास लेना यह कीचना और इसका जो विप्रित जाए उल्टा वह बनेगा सास छोड़नाDas और यह जो यह यह जो है इसका मतलब होता है चीक मारने और यह इसका मतलब होता अपने स्वागत करें एक रायोप्रिटी इस पकार से है उसके वाद इस दिमीनिग अफ एक्सपेरेशन इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है और इसका जो अर्थ है ऑप्शन सी से है स्मार्ट एंड कलेंज साफ शुत्रा उसके बाद है पीचर पॉर्शाशिव टैस्ट तो फ्यूचर वाला कॉर्श है तो क्या है यहां पर फ्यूचर प्रोग्रेसिव आलब ताना है और इसमें देखे तो जो अप्शन बी वाला उसको मालब है सब्जेक्ट प्लस सैल या विल के साथ बी और वर्व की जो पॉर्व के साथ आई एंजी और ऑप्जेक्ट उसके बाद जो हमारी आपर जो कर्याना जिकी जो है इसके कोशन हाटते हैं जिसके पहला कोशन है इसको किस राजा ने बल्लव गाड के लिया था तो जो इसका जो सब्लक है जो हो अप्सन सी है बललòn के ते राजा ना हर्शिंग 9 January 888 को राजनार सिंग को अंगरेजियो के दोवारा फांसी दी गई और 8 January को नार सिंग के बल्दान दिवस की रूप में बनाया जाता है तो परलवगर जो है इनका सुन राजनार सिंग से है ये पिछला जो सीटी का एक्जाम था उसमें भी जा इनका एकोशन आई वह था परलवगर से सहुन लित थे राजनार सिंग उसके बाद है पांडव के गुरु दुरोन कुरक्षेत्र यूद के दुरान किसके और से लड़े थे तो पांडवा के गुरु जो दुरोन थे पांडव, धरम, कौरव या वाम और यहां पर जो है ऑप्षन सी वाला है तो यह लड़े थे कौरवा के और से इन में से अधिकान सराजों के यह अधियापक थे दुरोन चारिय जो दोनों पक्षो जो थे गुर्ट सेत्र यूद में सामिल थे उनमें से अधिकान सराजों के वध्यापक थे उन्होंने दृता से दुर्योधन से पांडव को राज्य से निर्वासित करने के साथ साथ कौरव के पांडव के परतिश्मा ने दिरुवार की नि कि पहले आथा आंगलता जाता है अकबर के समय रिवारी के साथ राजबला रावकारण सिंग फोल सिंग या हम जंद अकभर के समय रिवारी के साथ यह पर्ण ठेस जिसे हे मृब कहा देते हैं तो यह जो 156 का जो यूद हूँ उनपर सी इसमें अक्पर ने हेमो को प्राजित किया था और हेमो की मृत्विश में हो गई थी पानी पर तीन डिल्रवाई के लिए जान जाता है तीनों ही मैत्रपुन है उसके बाद है सरप दमन हर्यान के किस पुराची नगल का नाम है सोनिपत सिर्सा सोन या सफीदो और इसे आप असानी से याद रख सकते हैं सरप सफीदो सफीदो सरप दमन तो इस प्रकार से इसे आप असानी से याद रख सकते हैं तो उप्षण टी जा इसको मान गया है सफीदों जाये विदान सबाण निर्वाचनक शेतर हर्याण के जीन जीले केस्तिते एक विदान सबाण शेत्र है जो सोनिपत लोकसवा निर्वाचंग शेत्र के अंतर रगाता है या पर सरफ सास्तर की प्रमप्राव का पालन करते हुए जनमेज्या ने जिस थान पर साप का बर्दान दिया था तो उसे सरफ देवी कहा गया है तो उनी के नाम पर पड़ा है उसके बादा हर्यान में स्वान नगरी है पाली पत्रिवाडी अम्बाला या सौनिपत तो स्वान नगरी कहा गया है और इनमें जो स्वान नगरी है यह option की में है सोनि पध चूंप जो है इसको सॉनपरस्ट कह सकते हैं या सोन उछी कह सकते हैं क्योंकि सॉनपरस्ट शे आप इसको ग्याद रख सकते हैं यह दिर सब estado नाम क्या था तो यहाइब परोचन के लिए परशीद जिएमर्खоворायश फार्श जूल तो क्या ये कनल में है और प्रेटन के रिए परशिद है और इसका नाम है कर्ण से कनल पड़ा है तो यह इसका हो जाएगा भरकल जील ये काँ पर फितवाद में है अरावली क्रोजिकला के पास है और तिर्या जील ये रोतक में है उसके बाद आजाता है एक प्राचीन मंदर बंदरकाली किस जिले में है मेवात अंबाला कुक्षेतर यारिवारी में तो एक प्राचीन मंदर है बंदरकाली और इसका जो यहाँ पर समंध जो आप्षन बी से है तुकापर है ये कुक्षेतर में है हुए उसके बार आजता है हरियाना का इतिहासिक भुफे मुकब्रा किस जिली में जिसका स्वन्थ शेख छिली से मान गया इसको उपाजाता है और निर्मार जाये तारा सिको जो थे बिनोंने कराया था 1650 में उसके बाद जो कोशन आजाता है चोदरी देविलाल हरभल पारक ये किस जिल्मे है रिवाडी यमनगत मेवाद या पनबत ने तो चोदरी देविलाल हरभल पारक और यह कहां में कंपर है तो यह एह उव्म नंगर को था है उसके पाँ हर्याने के निम्रिक्त की cinrick ऐसी माद दो राज़ों से लगतीैं कि यह नागर तो je यम न नगर को वाय्ष चिले हैं कि अब बå Mach ar Paparanova कर है तो एक पंझाबं ओर उमचल प्रदेशके उत्तर और राजस्तान से पस्चिम और दाक्षिन में राजयमी स्हीं मिन्हीम साह स्थाइब्ला इस ने उत्षिम में राजयमी सिमा मनाता है कि और हर्याना एक बड़क सेत्र राष्ट्रिया राज़णिक सेत्र में समिल है यमनागर हर्याना के एक जिला है जो दो राज्यों हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा बनाता है प्रदेश के लिए जान जाता है कागज प्रदेश के लिए तो यह दो राज्यों हिमाचल प्रदेश और प्रदेश और उसके वादा हर्याना में कितने जिले हैं असान कोश्चन है उसके बनाता हर्याना काठन 1966 में नमबर उसके बाद आजाता है इन में से कौन सा जिला रेतिला नहीं है मेहंदरगार प्रदा उसके टर नहीं हैं ये जान ब्रद में निक्री करणा जान अगरे उसके शर्खवारत करणस पाहलेु से कौन सान अगर शामिल नहीं सबसे बड़ी साइक नदी है और इसकी साइक नदी की बात कर जैसे चंबल, केन, बेतवा, इंडन, टोंस ये वाले आ जाती हैं तो सदबैन वाली जाए यमना है उसके बाद है हरियाना पंचाती राजादिनी मुनिश्य चिराणों की किस धारा में प्रादिकान की स्थापना और संवरतना ये उलिखित है दोसुनिस वीस अठारा या इकिस में हरियाना पंचाती राजादिनी मुनिश्य चिराणों की किस धारा में प्रादिकान की स्थापन और संवरतना ये उलिखित है और यहां पर देखें तो जो ऑप्षन डी वाला है तो ये है धारा दौसु एकिस में तो करनाल फृदाबाद तो उसके बाद है इन में से हरियानों में पंचैती राज की सबसे निचली काई हरियानों में पंचैती राज की सबसे निचली काई ब्लोक पंचैत, तालोक पंचैत, गराम पंचैत, जीला पंचैत तो पंचैती राज की सबसे निचली काई जो अप्शन दी में है तो यह कर आपन चाहित है अ कि उसे वादा हर्याद में कुल डिविजन है तो हर्याद में कुल छैन टैस्ट वीजन है बुगोलिक राजनेति पुसाशनी के जबाईू तो अप्शन सीजाइस का हो जाएगा तो यह प्रसासनी का जाता है यहाद तो प्रसासनी का थार पर रिजाना को 22 जलों में बटा हुआ है जो छै मडलों में बटा हुआ है और इन 22 जलों में अब उसके बाद हर्याणा का नोह जीला प्रसासनी के अंतर गाद आता है तो इन्हें नोह जाएक पौन से मंडल में आता है प्रसासनी के अंतर गाद आता है नो तो यह आएगा और ऑप्शन सी प्रिदाबाद तो प्रिदाबाद पर्वल मेवात या फिर नूह यह इस परकार से है उसके बाद हर्याणा के कि जले में आई सी आर राष्टे दुग्द अंसंदान संस्कान एंडियाराइ यह है तो एंडियाराइ कापर है और यह करनाल में है उसके बाद जाता है इनमें से हर्याणा में सबसे बड़ी अनाजबंदी यह कापर है निल्लोखेडी सिर्सा भिवानिया लागों में तो हर्याणा में सबसे बड़ी अनाजबंदी है और यह कापर है यह लागों में है उसके बाद है हरियाना में किरिशी ख्षेतरों की कुल संख्या कितनी हैं, दो, तीन, चार या पाँच और यहां पर एक ऑप्षन एक वाला, तो हरियाना में क्रिशी क्षटरों की कुल संख्या जो है, यह दो माने गई है, उसके बाद है अहर्यादिका स्बसे कम स्याख्षचता वाला जिला को cracked last में दरिगंग स्बसे कम ढोला ज्रया हिवा ऑवर यह एक अप्र आपशन भी वाला मिवा है वह जहाँए जर्ण सबसे कमतो पर जादा फ्रम कि उसके बाद है हर्यार्मी भासा लिखने के लिए कि स्लिपी का उप्यों के जाता है संस्क्रिद देवनागरी हिंदी आइनमी से कोई सब नहीं है तो हिंदी बाद से लिखने के लिए असान कोश्चन है और सी वाला हो जाएगा देवनागरीपा उसके बाद आ जाता है जोगिंदर सिंग इनमें से एक साहितेकार है जोगिंदर सिंग जल्चा साहबाद पानिपातम बाला कहां से समन्ध है इनका समन्ध है ऑप्षन भी साहबाद से जोगिंदर सिंग्साविद और साहितेकार है और उन्होंने तीन भासाओ के साहित में प्रव्योग दन दिया है हिंदी पंजाबी और पुर्दु में उसके बाद है गिद सरक्षन और परजनन के अंदर हर्यान में कहां पर है पांचकुला कुनालियों नगर या पिंज ओर म है और इसकी जो स्थापना जोए बुम्बे नेचरल हिस्टी के सेवक से हर्यानवनी बार की गई थी और भारत में गिदो की नो परजाते पाई गई है नो परजाते पाई जाती है जिसमें से पांच जिन्स गिपसस के हैं अगया आए उसके बादा सुल्तान फिल्म में हर्यान का प्हालवान की भूम ताफ आधा की थी यह आसान पॉस्टिन है सभी को पता हो गाई इसका तो तो कौन थे में आप से यह वाले कि उसके बाद है प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मुदी ने पानिकत से किस अभ्यान का प्रारण किया था और यह भी कॉर्शन हाली में स्रीटी का जो एक्जाम तो इसका जो समन्द है कि से हैं बेटी वजाओ बेटी पड़ाओ और यूपेस्टी की जो टोकर थी अनुकुमारी इनको वर्ष दोहजाठारा में ब्रान बैक्टरिन का बनाए गए था उसके बाद है के एमपी कार्पून रूप कौन से है के एमपी तो कौन से है कौन से है कौन दिली मानिसर परणवान उसके बाद हर्याणा सिरकार ने की स्तारिक को परशुधन भीवा योजना सुर की थी और यह की गई थी ओप्शने 29 जुलाई सद् слटरन करने बहुततक न्यकि संस्तान के है क्रश्ar सब्सक्राश करने तो इस बगिया और इसको प्रकार में उसके अपर कोशण हुआ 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 हुआ